आप सभी का स्वागत है SUCCESS KEY98 में और आज कवर करेंगे हम सभी 22 अगस्त के इंपॉर्टेंट current affairs कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। और क्लास रोज सुबह में साढ़े चार बजे चलता है, exam based question per day करवाता हूं। हाँ, क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी करिएगा और हाँ, चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आपको जो है वो मिलता रहे। और इसका सारा का सारा जो PDF है ना, आप सभी हमारे टेलीग्राम के चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप टेलीग्राम में सर्च मारिएगा सक्सेस स्पेस छोड़कर की 98, आपको चैनल का लिंक मिल जाएगा। रेलवे ग्रुप डी, एसएससी के कोई सा भी exam, DRDO, UPSC, Bihar police, NTPC या फिर दिल्ली पुलिस का एग्जाम की तैयारी करते हैं और रीजनिंग में अगर आपको लगता है रीजनिंग आसान टॉपिक है तो एक बात मैं बोल दे रहा हूं ना, मंडे को जो है आपका मैराथन क्लास होने वाला है। टोटल जितने भी क्वेश्चन कराऊंगे सारे सारे क्वेश्चन लाजवाब, सुपर डुपर। अगर उस क्वेश्चन में, उस क्लास में अगर आपने 25 से ज्यादा क्वेश्चन सही कर दिया ना, तो मान लेंगे आप सच में रीजनिंग की तैयारी बहुत प्रॉपर वे में कर रहे हैं और आप जो है ना वो बाहुबली सही सही मायने में रीजनिंग के हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारे सामने, पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा युवाओं को ना नर्म लोन और सब्सिडी प्रदान करने के लिए एक योजना शुरू किया गया है। उस योजना का नाम क्या है यह आपको बताना है। उस योजना के तहत ना जितने भी यंगस्टर हैं जो पश्चिम बंगाल से जुड़े हुए हैं उनको 1 लाख तक का जो है वो लोन दिया जाएगा ताकि वो जो है वो आत्मनिर्भर बन पाए, अपने काम को, अपने बिजनेस को स्टार्ट कर पाए। किस योजना के तहत ये मिलेगा 1 लाख का लोन? तो वो योजना का नाम याद रखिएगा कर्म सती प्रकल्प, ऑप्शन नंबर हमारा बी, ठीक है। और पश्चिम बंगाल का कैपिटल क्या है आपका? कलकत्ता। मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और राज्यपाल कौन है वेस्ट बंगाल का? जगदीप धनखड़। और एक बात, जो कलकत्ता हाई कोर्ट है ना, उनके जो चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका टी बी राधाकृष्णन, ये आपको याद रखना है। पश्चिम बंगाल में कितने लोकसभा सीट है? 42। राज्यसभा सीट कितने हैं? तो वो है आपका 16। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट करवाता हूं 10 से 12 मिनट के अंदर डेली। और एक एक क्वेश्चन ना अगर एग्जाम में एग्जामिनर दे देना तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए, क्योंकि सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड इंपॉर्टेंट करवाता हूं पर डे। क्वेश्चन बोल रहा है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, खजे, हरमल मिर्चा और आपका मयोरा केला किस राज्य को हाल ही में इसका जीआई टैग प्राप्त हुआ है? एग्जाम में देखे होंगे जीआई टैग से यानी भौगोलिक संकेत से आपका क्वेश्चन हर एग्जाम में बनता है। और हाल फिलहाल में इस तीन को जो है वो जीआई टैग दिया गया है। किस राज्य को?
गोवा को। ऑप्शन नंबर हमारा डी। एग्जाम में अगर पूछ देना खज्जे या फिर आपका हरा मिर्चा, हरमल मिर्चा या फिर आपका मयोरा, मयोरा केला, इसका जीआई टैग किस राज्य को दिया गया है? तो आपका गोवा को। गोवा का कैपिटल राजधानी क्या है? पानाजी। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत। और अभी कुछ दिन पहले गोवा के जो राज्यपाल थे सत्यपाल मलिक, उनको जो है वो चेंज कर दिया गया है और गोवा का नया राज्यपाल कौन बन गया है? तो भगत सिंह कोश्यारी। ये याद रखिएगा। चीफ जस्टिस कौन है? आप सभी को बता चुका हूं, बॉम्बे हाई कोर्ट के साथ जो है ना वो गोवा जो है वो अपना सारा का सारा जो भी केस है वो साझा कहां करता है? तो बॉम्बे हाई कोर्ट में। बॉम्बे हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है आपके? दीपंकर दत्ता। और गोवा में लोकसभा सीट कितना है आपका? दो। राज्यसभा सीट कितना है? तो वो है आपका एक। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे सामने, क्वेश्चन बोल रहा है हमारे सामने, ग्रेनेड लॉन्चर गोला बारूद की पहली खेप समीक्षा सुरक्षा बल, सुरक्षा बल को जो है वो सौंप दी गई है। आपको बताना है आत्मनिर्भर भारत के तहत सौंपा गया है ये वाला बीएसएफ को। बीएसएफ के चीफ कौन है? चीफ कौन है? राकेश अस्थाना। याद रखिएगा, चार से पांच दिन पहले इनको बनाया गया है। बीएसएफ का बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का चीफ बनाया गया किसको? राकेश अस्थाना को। और कौन सौंपा है आपका यह ग्रेनेड बीएसएफ को? कौन सी कंपनी? तो ऑप्शन नंबर आपका डी, गोला बारूद कारखाना आपका जो आपका खड़गी में पड़ता है। ऑप्शन नंबर हमारा डी, आत्मनिर्भर भारत के तहत। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड में एक समारोह में शुरू किए गए भारतीय तट रक्षक बलों के लिए अपतटीय गश्ती पोत का नाम बताना है आप सभी को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका नाम क्या है? अभी शामिल किया गया है आपका सरतक, सार्थक, ऑप्शन नंबर हमारा सी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य ने केंद्र सरकार का द्वारा जारी न्यूनतम रैंकिंग के अनुसार स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र के संचालन में पहली रैंक हासिल किया है? हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के मामले में कौन सा राज्य जो है अभी केंद्र सरकार के द्वारा रिपोर्ट जारी किया गया है उसमें टॉप पर है, शीर्ष पर है? कहां का हेल्थ सेंटर, कहां का स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र? तो पंजाब का, ऑप्शन नंबर हमारा बी। और पंजाब की राजधानी चंडीगढ़, मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह, राज्यपाल कौन है वहां के? बीपी सिंह बदनौरे। और चीफ जस्टिस कौन है? आप सभी को मैं बता चुका हूं, हरियाणा हाई कोर्ट और पंजाब हाई कोर्ट एक साथ साझा करता है। तो वहां के जो चीफ जस्टिस है उनका नाम क्या है? रवि शंकर झा। और वहां के राज्यसभा सीट सात और लोकसभा सीट कितना है तो वो है आपका तेरह। जितने भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन करवाता हूं ना, यहां से हर शिफ्ट में तीन क्वेश्चन बनेगा, तीन क्वेश्चन। करंट अफेयर आप ना अच्छे से पढ़ना, इतने अच्छे से कि एक भी क्वेश्चन छूटे ना, पूरे अच्छे से। क्योंकि आज के डेट में ना आप देख लो, रिसेंट का एग्जाम अगर 40% जीके और जीएस कवर कर रहा है ना, तो 60% करंट अफेयर का वेटेड रह रहा है आज के एग्जाम में। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, यदुपति सिंघानिया जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस एसोसिएशन के अध्यक्ष थे? यह आपको बताना है। कहां के थे आपको बताना है। तो उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के जो है ये हेड थे, याद रखिएगा। इनका हाल ही में जो है वो निधन हो गया है। नाम याद रखना, नाम क्या है इनका? यदुपति सिंघानिया। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य की सरकार ने नवंबर 2020 तक एक दशमलव चौहत्तर लाख मोबाइल फोन यानी स्मार्टफोन जो है वो देने वाले हैं कक्षा बारहवीं के छात्रों को? यह आपको बताना है। कौन करेगा इतना स्मार्टफोन, कौन देगा बारह का स्टूडेंट को? तो पंजाब राज्य सरकार, ऑप्शन नंबर हमारा सी। याद रखिएगा, एग्जाम में पूछेगा अगर एक लाख चौहत्तर, यानी आप बोल सकते हो एक लाख चौहत्तर हजार स्मार्टफोन बारहवीं की छात्र को दिया जाएगा, और ये वितरित कौन करेगा, कौन सा राज्य सरकार? तो आपका पंजाब राज्य सरकार। और एक बात मैं बोल ही चुका हूं, बेस्ट करंट अफेयर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन मैं आपको करवाता हूं, एग्जाम में आजमाया हुआ क्वेश्चन। अभी जो 20 में एग्जाम हुआ सीजीएल और फिर आपका सीएचएसएल, मैंने दिखाया भी प्रूफ के साथ एनालाइज के दिन कि एक एक क्वेश्चन एग्जाम में फंस रहा है, एक एक क्वेश्चन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने इंडिया अचीवर्स 2020 में ना सीईओ ऑफ द ईयर का पुरस्कार जीता है? सीईओ ऑफ द ईयर का पुरस्कार 2020 का किसको मिला है? गगन अरोरा को। ऑप्शन नंबर हमारा डी। वर्टेक्स ग्लोबल सर्विस के जो है ये सीईओ है, याद रखिएगा। इनको सीईओ ऑफ द ईयर 2020 का पुरस्कार से जो है वो नवाजा गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, SET common eligibility test score के आधार पर सरकारी नौकरी देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? मैंने डिटेल में समझाया है सेट के बारे में, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है, पूरा समझाया सरल भाषा में। ये है क्या, आप सर्च मारना सेट सक्सेस KEY98, आपको वो वीडियो जो है यूट्यूब के ऊपर जो है वो मिल जाएगा। और पहला राज्य बन चुका है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने बोला है जो सेट एग्जाम करवाएगा ना, दसवीं बारहवीं और ग्रेजुएशन लेवल के जितने भी सरकारी नौकरी निकलते हैं उसके आधार पर ना, तो वहां से डायरेक्ट जो है मध्य प्रदेश सरकार जो है जितने भी स्टूडेंट क्वालिफाई किए हैं सेट को, वो डायरेक्ट उन स्टूडेंट को ले लेगा राज्य सरकार में जितने भी मेंस एग्जाम होते हैं डायरेक्ट उनके लिए, ताकि राज्य सरकार को जो है वो प्री एग्जाम नहीं करवाना पड़ेगा। और पहला राज्य बन गया है आपका मध्य प्रदेश जो सेट स्कोर के आधार पर स्टूडेंट को जो है वो सरकारी नौकरी देगा मध्य प्रदेश में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहला राज्य बन गया है इसको लागू करने वाला। और मध्य प्रदेश का कैपिटल भोपाल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल, और ये उत्तर प्रदेश की भी राज्यपाल है, ये भी याद रखिएगा। चीफ जस्टिस कौन है? तो अजय कुमार मित्तल। लोकसभा सीट कितना है मध्य प्रदेश में? 29। राज्यसभा सीट तो वो है आपका 11। अगला प्रश्न हमारे सामने है, रक्षा मंत्री जो राजनाथ सिंह है उन्होंने कोंकर्स मिसाइल परीक्षण उपकरण और आपका कोंकुर लॉन्च, लॉन्चर परीक्षण उपकरण लॉन्च किया है। यह जो है ना, ये किसके द्वारा बनाया जाए, किसके द्वारा इसका डिजाइन और विकसित किया गया, यह आपको बताना है। और पहला स्लॉट में ना 10,000 यह बनाया जाएगा, इसका निर्माण किया जाएगा, ठीक है। और ये कौन बनाएगा, कौन? तो बीडीएल, बीडीएल का मतलब भारत डायनेमिक लिमिटेड के द्वारा बनाया जाएगा और आत्मनिर्भर के, आत्मनिर्भर भारत के तहत। पहले ना यह जो ये है आपका रूस से पहले मंगाया जाता था, कहां से? रसिया से, लेकिन अब जो है यह भारत बनाएगा। और भारत की कौन सी कंपनी? भारत डायनेमिक लिमिटेड के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, नासा के किस उपग्रह ने हमारे सौर मंडल से परे छाछठ नए एक्सोप्लेनेट या दुनिया का पाया गया है? यह आपको बताना है किस, कहां पर? तो आपका टेस पर, ऑप्शन नंबर हमारा सी। याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। कौन सा सैटेलाइट, कौन सा ग्रह नासा का? तो टेस। याद रख, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, ठीक है। और आज का पहला क्वेश्चन आपका यहीं से निकल कर आ रहा है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा आज का आप सभी के लिए, नासा का जो हेड है ना, उनका नाम आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। नासा का गठन कब हुआ था यह बताना है, और नासा का हेडक्वार्टर मुख्यालय कहां पर है, यह तीन चीज आपको कमेंट कर कर बताना है। आज का यह आप सभी का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, बांग्लादेश में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है आपका विक्रम कुमार डोरास्वामी, ऑप्शन नंबर हमारा डी, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, स्वर्गीय अरुण जेटली और स्वर्गीय सुषमा स्वराज के नाम पर किस राज्य में दो ओवरब्रिज बनाए जाएंगे? कहां पर, कहां का इंफॉर्मेशन है ये वाला? तो गुजरात का, ऑप्शन नंबर हमारा सी, गुजरात में। और गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी, राजधानी गांधीनगर, राज्यपाल आचार्य देवव्रत, चीफ जस्टिस कौन है वहां का? बिक-, विक्रम नाथ। लोकसभा सीट 26 है और राज्यसभा सीट कितना है आपका? 11। तो यह थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 22 अगस्त का। सारा PDF जाकर टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा आप सभी। और एक बात, क्लास अच्छा लगता है तो एक लाइक आप सभी इस वीडियो के ऊपर जरूर करिएगा। और जितने भी मेरे भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है, और अपने देश का भी। जय हिंद।